गुड मॉर्णिंग डियर स्टुडेंट आज हम पढ़ेंगे राजस्तान के प्रकृतिक मनस्वतिवे वन संसाधन के बारे में वन प्रकृति पर्दत अनूठा संसाधन है और यह है आर्थिक विकास में महतपौन योगदान देता है हम छोटी कलासों से यह पढ़ते आये हैं वनों के लाव वनों के परकार उसी कड़ी में हम पढ़ेंगे उत्रमुगलकाल से ही नहीं बलकि भारत में पर्थम विशयुदकाल तक विशाल भाग में वन थे इस समय देश का लगभग एक तिहाई हिस्सा वनों से ढखा हुआ था क्योंकि लकडी एतु जितनी मातरा में वनस्पति की आफश्पता नहीं थी प्रंतु सने सने अबादी बढ़ती गई वह विक्राल रूप धार्ण करती गई फल्त लकडी की मांग बढ़ती गई वह वनस्पति का तेदिक दोहन होने लगा वह पेड़ पोदे कम होते चले गए प्राजीन समय में इन वनों में वन्य प्राणी सवचंद ब्रह्मन करता थे अता है जब तक वनों में आर्थिक और सनस्कर्थिक गतिविदिया तथा धार्मिक कार्य किए जाते थे वन देवता की पूजा की जाती थी वरक्षों को काटने वालों को प्रसासंद वारा कठोर दंड का प्रावधान था वन वरक्ष रोपन वाले व्यक्तियों को समाज का अशिरवाद प्रावध था भारतिय संस्कर्ति वे सब्वेता की अने गटनाएं इन वनों से जुड़ हुई है मावारति की रचना की थी संपूर्ण देश में तपववन पाए जाते थे इसमें रिशीव मुनीर रहकर इस वर साधना करते थे राजस्थान का रावली प्रदेश वनों से डखा हुआ था प्रन्तु वर्तमान में एस्थिति नहीं है में राजस्थान में वनो के कमजोर विकास है तू प्राकृतिक सरकारी वेग्तिक कारक्त उतर दाई है यानि याई अवश्रक्टि अपड़ी वेँसे वनों ने वनों को काट लिया और उस से नश्थ कर दिया प्राकृतिक दर्स्थि से राजय का 31 प्रतिवस्थ भूभाग मुरुस्तल है अर्था दसपरश्टाय की प्राकरतिक मुरुभुमी बनसवति हेतु अन्कूल नहीं है जलवाईू की द्रष्टी से राजस्थान में शुष्क वय अर्थ्सुष्क जलवाईू भी पाई जाती है सरकारी प्रेतन सवतंदर्था के पर समचित ध्यान दिया है वह अनेक वरक्षा रोपन परियोज ने प्रार्म की है जिसमें वन विकास प्रार्म हुआ वनों का विकास ध्रकास द्रहातल भूमी की प्राकरती एंव जलवाईू के शूंक्त प्रवाव का प्रणाम है इसी अर्थ्षवस्ता प्रयावण प्रस्तित की संतुलन विकास में वनों का विशेश योगदान रहा है प्रतेक्षाय प्रतेक्ष रूप से प्रात्मिक के जित्यक गोण उपस द्वारा अनेक प्रकार के पदार्थ प्रद प्रति है इन वनों उपद के उज्द्धूकों का आधार है मोते रूप में वन संसादनों से अनेक कडर के लाख प्रापत होते हैं अब वनों से लाख sow adopted से पढ़ते आए हैं खूब प्रकार के हमें वन लाब देते हैं वन प्रानवायों को दूसीत रहित स्वच्छ रखने में प्रमुख भूमी का निभाते हैं इसे वनों की सब्वेता अधिक रहती है उश्ण प्रदेशों में उनके होने से भूमी तेज सूर्य के किनों से सुर् प्रशुवायों को सब्सक्राइब करते हैं में अधिक जल भूमी में प्रेस करता है अधिक प्रचूर मातरा में प्रशी परशुर और ने के लिए विश्ण में रहता है वहायों के भाव को नियंत्रित करते हैं मुरुस्तलिया है और मुरुस्तलिय परसार को रोकने के लिए वन आफशक है मुरुख भूमुई सीमा परपनों की पट्टियां लगाने से उसका परसार रुक जाता है गने वनों में छोटे-छोटे अनगनित कीट पतंगे रेंगने वाले जन्तू पशुओं का जड़ी बूटियों का अनेक प्रकार के जो जंगली पशु जानवार पक्षी इनका इश्रेय है देश में साथ लाग पेंशट जार दोसो त्रेश्र वरक किलो मेंट च्छेत पर वनों हैं अधिस हुजित किया है जो भूगोलिक दरिश्टिक अलग बूग 23.28 प्रतिस्त वास्थिक वन है अब अलग अलग स्थान पर अलग वनों के बारे में बताया गया है 11.30 वन खुले वन है 8.30 स्वच वनस्पती चैतर है 0.5 प्रतिस सत पर ये वन है ये आपको सब का बारी-बारी से अध्यन कर रहा है अब एक दूसरे परकार का वर्गी कर्ण दिया है अरक्षित सुरक्षित और वर्गी कर्दवन आरकशित ऐसरेवन जिसपे लकड़ी काटना राखिषित दोग्षित ऐसरेवन जहां पर लकड़ी गाटना-सुच राख़ाए मिलता है इस परकार लगबग 17.830 अरकशित है यहां पसूं को घास सरने वे लोगों को सुखे पेड काटने की आग्या दी जाती है लगबादे वन चेतर सुरुक्षित शनी में आते हैं यहां जेविक एवं बहुत ज़्यादा पाये जाता है वर्गिल चेतर में मरू जिले मुख्यते आते हैं इसी मेंदर गांदी नहर चेतर की वेर्थ भूमी पर उगाये पेड भी पाये जाते हैं राजे की कारे सिल्जन सुंगे का मातर 0.4 परतिस्ती वन संबता पर रोजगार की दर्ष्टी पर निर्वर करता है राजस्थान राजे वन अभ्यार्यों में सबसे अधिक घनी है अधन लकडी की मांग का 8 परतिस से 10 परतिस अधिक उपलब्व करा रहा है विभा के 35 परतिस विक्रे के अंदर राजे में हैं इनमें 17 परतिस विभिन मुखेले के इंदरों पर है 18 अन्य के अंदर है राजस्तान में वनों की गिर्थी स्थिति के कारण में सबसे प्रमुख है कि स्वतनत्रता से पूरो व्यपस्चाद वनों की और वन निती लागु वनों की और धान नहीं दी गया 1864 में वन निती लागु हुई इसे 1922 में 88 में संसोधित किया गया संसोदन वन निती 1986 का मुक्य धारवनों की सुरक्षा स्रक्षण विकास है इसके प्रमुक लक्षे है अब 1988 की जो वन निती बनाई गी थी उसके लक्षे देखी प्रास्तित की संतुलन के स्रक्षण और पुन स्थापना द्वारा प्रयावन स्थाइतों को बनाई रखना प्राकरतिक संपधा का स्रक्षण नदियों, जीलों, जलाशियों के आवाजावी की चेतर में भूमी कटाव और मर्दा परदन पर नियंतर्ण, राजस्थान के रेकिस्थानिक इलाकों में तथा तटवर्ती छेतरों में रेत के टीलों के विश्थार को रोकना व्यापक वरक्षारोपन और सामाजिक व्यान की कारिकरूम के द्वारा वन और वरक्ष के अनाचदन से मैतरपूर बढ़ोतरी करना ग्रामिन एम आदिवासी जनसंख्या के लिए इंधन की लकड़ी चारा आता था अने छोट-छोटी वन उपज आवश्रताओं की पूर्ती हेतु कदम उठाना राष्ट्री आवश्रताओं की पूर्ती के लिए वन उत्पादों में वर्दी करना वन उत्पादों के सही उप्यों को बढ़ावा देना लकड़ी का अनकूल उप्यों करना इन उद्पादों को आगे से आगे जारी रखना इस प्रकार हम ये बिल्कुल आसान सा परसंद था वन का वर्गीकर्ण और वनों से हमें होने वाले लाग इसको अपन ने अध्यन किया आपको अच्छी तरह से समझ में आये होगा अगले वीडियो में अपने पढ़ेंगे वनों के परकार राजस्तान में कई परकार के वन पाए जाते हैं उनके परकारों के बारे में अपने अध्यन करेंगे धन्यवाद